इतिहास की दृष्टि से छत्तीसगढ़ के अंदर विभिन्न प्रकार की गाथाएं सुनने को मिलती हैं। किंवदंतियों के अनुसार जनश्रुतियां यहाँ पर प्रचलित थी। मैं छत्तीसगढ़ हूँ, इस श्रृंखला में आज छत्तीसगढ़ के स्वर्णिम युग गाथा युग की चर्चा हम यहाँ पर करेंगे। यूं तो महाभारत के पाँच हज़ार वर्ष पूर्व का छत्तीसगढ़ अन्य प्रमुख राज्यों के साथ चित्रित किया गया है, जहां दो हज़ार वर्ष पूर्व समृद्धि की वजह से बौद्ध दार्शनिक नागार्जुन ने यहीं बैठकर अपने चिंतन के आरंभ सूत्र की खोज की थी। बौद्ध धर्म के पतन के साथ कुछ राजनीतिक उलटफेर भी हुए और वहीं से शुरुआत होती है गाथा युग के प्रारंभ की। कहा जाता है आठ सौ पचहत्तर के लगभग चेदीराज कोकल्ल के पुत्र कलिंगराज ने इसे फिर से नए रूप से व्यवस्थित करने की व्यवस्था प्रदान की। कलिंग राजा के पुत्र रत्नेश ने ही नींव डाली थी रतनपुर की। इसी समय सन एक हज़ार से पंद्रह सौ तक छत्तीसगढ़ में अनेक प्रकार की गाथाओं की रचना हुई, जिसमें प्रेम, वीरता और आध्यात्म का विन्यास देखने को मिलता है। हालांकि इन गाथाओं की कोई लिपिबद्ध परंपरा नहीं थी। यहाँ गाथाकार पीढ़ी दर पीढ़ी मौखिक रूप से अपनी इस परंपरा को विरासत के तौर पर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को देते जाते थे। कहा जाता है लिपिबद्ध परंपरा न होने की वजह से सारी गाथाएं जनश्रुतियों के माध्यम से प्रस्तुत होती थी और इसी वजह से इस युग को गाथा युग कहा जाता है। आज की इस श्रृंखला में हम जानेंगे प्रेम प्रधान गाथा के बारे में। लोक गाथाकार जो तीन से पांच दिन तक कंठबद्ध तरीके से इन गाथाओं को गाते थे, जिसमें प्रेम प्रधान गाथाओं में यह गाथाएं नारी प्रधान, नारी जीवन के असहाय दुख के साथ में तंत्र मंत्र पारलौकिक शक्तियों को भी बड़े विस्तार से चित्रित करती हैं। इसी गाथा में आज हम जानेंगे अहिमन रानी की गाथा। सासे के बोले सास डुकरिया कि सुनव सास बिनती हमार, मोला आज्ञा देते हो सास कि जाते हो सगरी नहाए। हर हिन कुवना घर हिन बावली कि घर हिन करो स्नान, अहिमन झन जा सगरी नहाए, बेटा जान सुन पाहे त पुरजा के खाल निकाल दे है। आ आ आ आ आपको कुछ समझ में नहीं आया ना कि मैम क्या सुना रही है? आपको लग रहा होगा कि मैं इसी कविता की शैली में सुनाऊंगी। नहीं, हम इसे एक कहानी के तौर पर जानेंगे कि आखिर अहिमन रानी कौन थी, क्यों उसकी गाथा इतनी प्रसिद्ध मानी जाती है। तो सुनते हैं अहिमन रानी की गाथा। इस गाथा की नायिका है अहिमन रानी, जो राजा वीर सिंह की पत्नी है। एक दिन उसे तालाब में स्नान करने की इच्छा होती है और इसलिए वह अपनी सास से अनुमति मांगती है। सास कहती है कि घर में जब कुआं और बावली दोनों हैं, तुम उसी में नहा लो, तालाब क्यों जाना। यदि तुम्हारे पति को इसकी जानकारी हो गई तो तुम्हें इतना डांटेगा और तुम्हारी वो खाल भी निकलवा लेगा। अहिमन रानी बात नहीं मानती और अपनी चौदह सेविकाओं के साथ तालाब पर स्नान करने के लिए कपड़े लेकर साथ ही एक मिट्टी के घड़े को लेकर भी निकल पड़ती है।
तालाब में नहाने के बाद जब वह अपनी मटकी को खोजती है तब उसे पता चलता है कि उस तालाब में आए हुए एक व्यापारी ने उसके मटके को अपने कब्जे में ले लिया है। अहिमन के मटकी मांगने पर वह व्यापारी उसे पासा खेलने का न्योता देता है और कहता है, यदि पासे में तुम्हारी जीत होती है तो तुम जो कहोगी वह मैं तुम्हें दूंगा। अहिमन कैना पासा के खेल में अपने सभी गहने हार जाती है और दुखी मन से कहती है कि अब मैं घर जा रही हूँ, गहने नहीं देखने पर मेरे सास ससुर मुझे गुस्सा करेंगे, मुझ पर आरोप लगाएंगे। तब व्यापारी उसे उसके मायके और उसके ससुराल के संबंध में पूछता है। अहिमन बताती है कि दुर्ग के राजा उसके भाई हैं और दुर्ग उसका ससुराल है। व्यापारी दुर्ग के राजा के मित्र होते हैं, इसलिए वह भी उसे अपनी बहन मानते हैं और उसके हारे हुए सभी गहने के साथ में नए गहने, सोने का मटका और नई साड़ी उसे उपहार में देता है। अहिमन अपनी सेविकाओं के साथ अपने घर पर पहुंचती है। जैसे ही राजा वीर सिंह उसे नई साड़ी के साथ में देखता है तो उसके मन में उसके प्रति शंका उत्पन्न होती है और बहुत ज्यादा क्रोधित हो जाता है और तत्काल ही अहिमन को लेकर उसके मायके छोड़ने को चला जाता है। जैसे ही गांव से बाहर आते हैं, राजा वीर सिंह क्रोध से उसका बाल पकड़कर घोड़े की पूंछ में उसे बांध देता है और घोड़ा को तेजी से दौड़ा देता है। अहिमन कैना का शरीर मानो निर्जीव सा हो जाता है, पर इस पर भी निर्दयी राजा को जरा भी दया नहीं आती। वह निढाल शरीर को तलवार से दो टुकड़ों में काट देता है और उसके बाद पुनः अपने घर आ जाता है। इधर व्यापारी के बैलों का खेप इस स्थान पर आकर रुक जाता है जहां अहिमन की लाश पड़ी होती है। आगे बढ़ती ही नहीं। तब व्यापारी को इस बात की जानकारी होती है कि सामने जो लाश पड़ी हुई है वह अहिमन कैना की है। वह अहिमन कैना के लाश के पास जाता है और भगवान से अपनी बहन के प्राणों की भीख मांगता है। उसके अंतर्नाद और अहिमन कैना के पतिव्रत के जोर से भगवान शिव का आसन डोलने लगता है। शिव और पार्वती धरती पर आते हैं और अहिमन कैना को जीवित कर देते हैं। अहिमन कैना अपने व्यापारी भाई के साथ पुनः अपने ससुराल में आती है और तंबू लगाती है। व्यापारी के पास व्यापार हेतु धन धान्य का भंडार है। अहिमन कैना गेहूं पीसने के लिए गांव में हाथ चक्की की खोज करते हुए अपने पति के ही घर में आती है। उसके पति उसे पहचानते नहीं, परंतु उसके रूप सौंदर्य पर आसक्त हो जाते हैं। राधा वीर सिंह व्यापारी से उसकी बहन का हाथ मांगता है। व्यापारी राजा को अहिमन को सौंप कर आशीर्वाद देता है कि तुम अपनी ही पत्नी को नहीं पहचान पाए, अब खाओ पियो और सुख से रहो। इस गाथा के अनुसार नायक और नायिका द्वारा किए जाने वाले संघर्ष के परिणाम स्वरूप नायक और नायिका का जो अंतोगत्वा विजय मिलती है, इस गाथाओं में अहिमन रानी की गाथा निश्चल पति प्रेम के साथ ही परदेसी के द्वारा सगे भाई जैसे व्यवहार का चित्रण मिलता है, जो यह दर्शाता है कि छत्तीसगढ़ की परंपरागत नारियों में पति के प्रति प्रेम, निष्ठा व श्रद्धा का भाव पति द्वारा मृत्यु तुल्य कष्ट देने के बावजूद भी बरकरार रहता है।
इस तरह छत्तीसगढ़ की गाथाओं में जहाँ कथा के पात्रों की वीरता का वर्णन मिलता है, वहाँ दैवी शक्ति के चमत्कार के साथ साथ कथा में अलौकिकता भी देखने को मिलती है। और इस तरह प्रेम प्रधान गाथाओं में अहिमन रानी की गाथा समाप्त होती है, जहां छत्तीसगढ़ के अंतर्गत हम देखते हैं कि नारी विषयक गाथाओं में अहिमन रानी की गाथा विशेष प्रसिद्ध मानी जाती है। इसी तरह की अन्य छोटी छोटी चीजों के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। तब तक के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।